ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंकधर। हफ्ते के पहले मनी सेंट्रल में आपका स्वागत है। मेरे साथ स्टूडियो में Money9 के एडिटर Anshuman Tiwari जी जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। आगे की बात शुरू करूँ उससे पहले आपको याद दिला दूँ कि अगर आपने अब तक Money9 का ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो उसे तत्काल डाउनलोड कीजिए। एक नया शो फिनो मनी वहां आपके लिए तैयार है, जो पहली बार अपलोड हुआ है। इस वीकेंड का नया शो था। इसके अलावा भी चाहे वो इकोनॉमिकम हो, चाहे वो मनी सेंट्रल हो, सारे शो आपको यूट्यूब से पहले हमारे मोबाइल ऐप पर देखने को मिलेंगे। एक्सक्लूसिव बहुत सारे शो ऐसे हैं जो केवल मोबाइल ऐप पर हैं, तो आप तत्काल बिना देरी के इस मोबाइल ऐप को डाउनलोड करें। सर, कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। आज की सबसे बड़ी खबर कौन सी है जिस पर हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं?
शुभम, मनी सेंट्रल में आपका भी स्वागत है और सारे दर्शकों का स्वागत है। जिस फिनोमनी शो के बारे में आपको शुभम ने बताया, ये फिनटेक का शो है जो हमारे आसपास घट रहा है और अपने तरीके का पहला शो है। इसे आप देखकर समझ पाएंगे कि फिनटेक की दुनिया आपके मोबाइल के से जो फिनेंशियल ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं वो कैसे बदल रही है और उनमें बड़ी घटनाएं क्या हो रही हैं। और इसी के साथ हम आज मनी सेंट्रल की उन बड़ी खबरों पर चर्चा करते हैं। हम शुभम एक किस्म की एकीकृत इंटीग्रेटेड दुनिया में रह रहे हैं और आज हमारे पास जो दो बड़ी खबरें हैं वो दरअसल दुनिया के आस के आपस में जुड़े होने की वजह से हैं। अमेरिका और यूरोप के बाजारों में मंदी की वजह चीन बन रहा है और चीन में क्या हो रहा है हम समझने की कोशिश करेंगे। दुनिया के बाजारों में अचानक क्यों उथल-पुथल मची है, आ, क्या दुनिया मंदी की तरफ और तेजी से खिसक जाएगी जो चीन में हो रहा है। और हम आपको यह भी बताएंगे कि बांग्लादेश में धान की मांग बढ़ने के कारण भारत के चावल के बाजार में क्या उठापटक शुरू हो गई है। इसके अलावा भी और भी खबरें हैं जिन पर बताएंगे आपको शुभम।
बिल्कुल, और कौन से मुद्दे हमारे आज मनी सेंट्रल का हिस्सा बने हैं, इसके लिए आप देखिए ऑन the show. शुरुआत होगी, अब तो राज्यों को बढ़ानी ही पड़ेंगी बिजली की दरें। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, ये आपको मनी सेंट्रल की पहली खबर से पता चलेगा। केंद्र ने चलाई राज्यों के कर्ज पर कैंची, क्यों महंगा होने वाला है चावल, IT सेक्टर को डरा रही अमेरिका की मंदी, कितना गहरा है चीन का संकट और महंगे क्रूड से घाटे में डूबी तेल कंपनियां। राज्यों के ऊपर बिजली वितरण कंपनियों यानी डिस्कॉम की बढ़ती टेंशन लगातार केंद्र सरकार की टेंशन को बढ़ा रही है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को राज्यों से आग्रह किया कि राजनीति से ऊपर उठकर डिस्कॉम्स के फंसे ढाई लाख करोड़ रुपए का जल्द भुगतान करें। प्रधानमंत्री ने कहा कि डिस्कॉम्स के घाटे ने कई राज्यों में पावर सेक्टर को बड़ी समस्या में धकेल दिया है। राज्यों पर सीधे तौर पर डिस्कॉम की अगर देखें तो करीब एक लाख करोड़ रुपए की देनदारी है। इसके अलावा राज्यों के अलग-अलग विभागों और स्थानीय संस्थाओं पर साठ हजार करोड़ रुपए की देनदारी फंसी हुई है। साथ ही सब्सिडी एरियर के तौर पर छिहत्तर हजार करोड़ रुपए की देनदारी अलग से है। सर, प्रधानमंत्री को ऐसा क्यों कहना पड़ा? लगातार राज्य सरकार, केंद्र सरकार बात कर रही है, बिजली संकट नया नहीं है, काफी लंबे समय से चलता चला आ रहा है, फिर खुले मंच पर प्रधानमंत्री का ऐसा कहना क्या संकेत है?
प्रधानमंत्री का ये बयान जो खुले मंच से आया, इसके दो महत्वपूर्ण संदर्भ थे। एक संदर्भ तो ये कि सरकार एक बड़ी स्कीम फिर लेकर आ रही, एक और कोशिश सरकार कर रही है बिजली क्षेत्र की लगभग लाइलाज हो चुकी बीमारी को सुलझाने के लिए, जिस पर हम आगे बात करेंगे। प्रधानमंत्री का ये कहने का मतलब था और ये संकेत था कि बात बन नहीं रही है, राज्य सरकारें केंद्र की नहीं सुन रही हैं। पिछले साल, इस साल जनवरी से लगातार हम मनी सेंट्रल के अलग अलग संस्करणों में आपको बता रहे हैं कि केंद्र सरकार राज्य सरकारों को लगातार ये समझाने की कोशिश कर रही है कि आपके ऊपर जो बिजली घरों के बकाये हैं, जो बिजली उत्पादन कंपनियों के बकाये हैं, जो अब एक लाख करोड़ रुपए से ऊपर निकल चुके हैं, इन्हें वापस चुका दिया जाए, तभी हम आगे काम कर पाएंगे। कोयले की खरीद के लेकर कोल india पर जो बकाया है वो भी इसी वजह से है क्योंकि राज्य सरकारें पैसा नहीं दे रही हैं। राज्य सरकारों ने बड़े पैमाने पर सब्सिडी बांट रखी है, जो सब्सिडी का पैसा उन्होंने नहीं दिया। राज्य सरकार की यूटिलिटीज़, जो सरकारी एजेंसियां हैं, सरकारी विभाग हैं, वो बिजली घरों को पैसा नहीं दे रहे हैं, जबकि माना जाता है कि सारी सा, हमें हमें अंदाज ऐसा होता है कि इससे बकायदारी आम लोगों पर है, आम लोग ईमानदारी से बिल चुका रहे हैं, सरकार का एक ही हाथ सरकार के दूसरे हाथ को बिल नहीं चुकाता। प्रधानमंत्री को यह कहना पड़ा कहना पड़ा और इस समय संकेत निकाल सकते हैं शुभम की बात राजनीतिक रूप से बन नहीं रही। केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच में खतों किताबत, बातचीत, सचिव स्तर की बैठक, चेतावनियां, धमकी, सब कुछ हो चुका है, लेकिन अभी तक किसी भी राज्य सरकार ने आगे बढ़कर, यहां तक कि सर, याद होगा आपको कि सर, केंद्र सरकार ने राज्यों के बकायेदारी के लिए बैंकों से कहा था कि बैंक उनको अगर चाहें तो थोड़ी सुविधा दे सकते हैं, पर वैसा सब कुछ नहीं हुआ है और इसीलिए प्रधानमंत्री को खुलकर ये बात कहनी पड़ी। और ये कहना भी एक किस्म एक इस किस्म का संकेत है कि जो नई स्कीम आने वाली है वो स्कीम प्रधानमंत्री के इस बयान की रोशनी में संदेहों के, के घेरे में फंस जाती है कि वो स्कीम लागू कैसे होगी जिसकी घोषणा प्रधानमंत्री ने कल की थी।
सर, ये स्कीम क्या है जिसकी आप जिक्र कर रहे हैं?
प्रधानमंत्री ने जिस स्कीम की घोषणा की थी वो उस वो अपने तरीके की एक और स्कीम है, जैसी स्कीम हम उदय के में देखते रहे हैं। करीब तीन ट्रिलियन रुपीस की, तीन लाख करोड़ रुपए की स्कीम है। इसका नाम है आ, आ, जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर को रिवैम्प करने के लिए लाई गई है। भारत में बिजली कंपनियों के घाटे डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस 20 परसेंट के आसपास हैं, जबकि दुनिया में तीन फीसदी के आसपास कंपनियों के डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस हैं। जब तक बिजली वितरण कंपनियां डिस्कॉम, जब हम डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस की बात कहते हैं तो हम उन नुकसानों की बात कहते हैं जो बिजली घर से आपके घर तक बिजली आने के दौरान होते हैं। जब तक वो उन्हें कम नहीं करती तब तक उनके पास बचत नहीं होगी और तब तक वो इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करने में आगे नहीं ले जा सकेंगी। इसलिए केंद्र सरकार ने स्कीम लॉन्च की है जिसमें करीब करीब राज्य सरकारों को के लिए तीन लाख करोड़ रुपए की इस स्कीम है। इस स्कीम के जरिए राज्य सरकारों को के डिस्कॉम्स को मदद मिलेगी, उन्हें अपने पावर डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क्स को आधुनिक करने में, में के लिए सहायता दी जाएगी। लेकिन इसके लिए जो शर्त रखी गई है वो पिछली उदय स्कीम से ज़्यादा कठिन है। इसकी शर्त ये बताती है कि राज्य सरकारों को आ, कम से कम उन उन राज्यों को, उन लॉस मेकिंग डिस्कॉम्स को इस सहायता का फ़ायदा मिलेगा जिन्हों जिनके बका की बकायदारी साठ फीसदी से कम होगी, यानी जिनके ऊपर ह्यूज लॉस बकायदारी या नुकसान है डिस्कॉम को, उसको इनकी इसकी मदद नहीं मिलेगी। यह माना जा रहा है कि टोटल जो लॉसेज हैं भारत में, कमर्शियल लॉसेज का बिजली घरों के, वो 12 से 15 परसेंट के आस, आसपास हैं और इनके बीच में और और जो रियलाइजेशन की गैप है वो 20 परसेंट के बीच खड़ी हुई है। तो ये स्कीम दरअसल उदय स्कीम के के बाद लाया जा रहा है एक और बड़ा एफर्ट है जिसकी घोषणा प्रधानमंत्री ने उसने की थी। उज्ज्वला स्कीम आई थी जो उज्ज्वला डिस्कॉम इंश्योरेंस योजना थी जो बुरी तरह फेल हुई। उसके बाद बिजली घरों के घाटे और बढ़ गए, जिन पर हमने अभी देखा कि लाख करोड़ एक लाख, एक लाख करोड़ रुपए तक के घाटे हैं। अब यहाँ से ज़्यादातर डिस्कॉम्स जिनके पास अपनी बकायदारी चुकाने के लिए संसाधन नहीं है, उन्हें शायद इस स्कीम का लाभ नहीं मिल पाएगा।
नहीं मिलेगा। सर, क्या आपको लगता है कि इस स्कीम का फ्यूचर क्या है और इसका असर अगर हम कंज्यूमर के लिए देखना चाहें तो वो क्या पड़ेगा?
प्रधानमंत्री की ने अपने इस इस स्कीम को लॉन्च करते हुए जो दोनों बातें कही शुभम, वो बताती हैं कि इस स्कीम का भविष्य क्या और राज्य सरकारों को किस दिशा में जाना पड़ेगा। प्रधानमंत्री ने एक तरह से माना कि जो राज्य सरकारें पैसा नहीं चुकाएंगी, इसमें राजनीति नहीं देखनी चाहिए, देश नीति देखनी चाहिए, आपके ऊपर जो बकायदारी है बिजली घरों की उसे चुका दिया जाए। दूसरी तरफ ये शर्त, ये स्कीम ऐसी शर्त लेकर आई है कि जिनके पेमेंट रिकॉर्ड्स अच्छे होंगे उन्हें डिस्कॉम को फायदा मिलेगा। यानी एक तरह से ये स्कीम बहुत ज़्यादा सफल होने की गुंजाइश नहीं दिखती अभी फिलहाल, और ये केवल एक ही शर्त पर सफल हो सकती है जब राज्य सरकारें अपने यहाँ बिजली दरों में बढ़ोतरी करें और बिजली महंगी करें, और जब वो बिजली महंगी करेंगी तभी वो ये बकायदारी चुका पाएंगी और तभी वो घूमकर इस स्कीम का फायदा लेकर अपने ट्रांसमिशन नेटवर्क को या बिजली डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में निवेश कर पाएंगी।
नहीं दिखती है, बढ़ोतरी बेहतर कर पाएंगे।
तो ये पूरा पहिया घूमकर वहीं आ रहा है जहां बिजली घरों को, आ, को राज्य राज्य सरकारों को अपने यहाँ बिजली दरों में बढ़ोतरी करनी होगी, और अगर वही हो जाता तो ये बकायदारियां ही नहीं होती, क्योंकि राज्य सरकारों ने समय पर कीमतें नहीं बढ़ाई।
नहीं होती, बिल्कुल
अब धीमे धीमे हम उस तरफ बढ़ रहे हैं जहां ये पूरा का पूरा बिजली सुधारों का ये बिजली ढांचा एकदम चरमराने लगा है। केंद्र सरकार की तरफ से दी हुई मदद का इस्तेमाल भी राज्य सरकारें इसलिए नहीं कर पाती और सारे राज्य सरकारें इसमें शामिल हैं क्योंकि बिजली दरें नहीं बढ़ा रही हैं। तो मुझे लगता है कि अगर बिजली क्षेत्र में सुधार का अगला चरण आएगा तो वो कीमतों में बढ़ोतरी के साथ ही आएगा। इस बात का संकेत हमें इस पूरी स्कीम में, प्रधानमंत्री के भाषण में और जो अन्य चर्चाएं उनसे निकलकर दिखता है। तो अगर आप उपभोक्ता हैं तो आप अपनी जेब मजबूत रखिए। अगर राज्य सरकारों के बिजली घरों को या डिस्कॉम्स को नुकसान से उबरना है, उन्हें नई मदद लेनी है, तो उन्हें अब बिजली महंगी करनी पड़ेगी, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है।
दो बातें जो यहाँ आप गौर से सुनिए, समझिए कि हम और आप अपना ईमानदारी से बिल दे रहे हैं, इसके बाद भी जो सरकार के विभागों ने कर्ज नहीं दिया उसकी वजह से जो नुकसान हुआ उसको पाटने के लिए फिर पूरी जनता के ऊपर सरकार को शायद बिजली की दरें बढ़ानी होंगी। राज्यों से जुड़ी एक और ज़रूरी खबर, राज्यों को वित्तीय अनुशासन में बांधने के लिए केंद्र सरकार ने बड़ा कदम उठाया है। इस साल राज्यों ने बजट जरूरत के लिए जितना कर्ज उठाने की योजना बनाई थी उसमें केंद्र सरकार ने इकतालीस हजार करोड़ रुपए की कटौती कर दी है। वित्त वर्ष 2021-22 के दौरान राज्यों ने जितना बजट ऑफ बजट कर्ज उठाया था, ये रकम उसका लगभग बासठ फीसद हिस्सा है। सर, ऑफ बजट बोरोइंग को लेकर केंद्र सरकार इतना परेशान क्यों है? ऑफ बजट बोरोइंग होती क्या है दरअसल?
ऑफ बजट बोरोइंग शुभम वो बोरोइंग्स होती हैं जो राज्य सरकारें अपने बजट से बाहर यानी बजट के अंदर तय सीमा से बाहर करती हैं। समय पता है कि केंद्र और राज्य सरकारों के बजट बजटों को एक निर्धारित सीमा के तहत एक शर्त तय की जाती है जो fiscal responsibility budget management act का हिस्सा है कि अपने राजकोषीय घाटे को अपने जीडीपी की तुलना में किस स्तर पर रखना होगा। राजकोषीय घाटे का मतलब है कि केंद्र, राज्य और केंद्र सरकार का चाहे राजकोषीय घाटा हो, उनकी बारोइंग्स का। तो क्या कर रही हैं राज्य सरकारें पिछले तीन चार सालों से, पाँच सालों से, कि वो अपने राजकोषीय घाटे को तो कम रखती हैं, पर उनकी जो उनके जो सार्वजनिक उपक्रम हैं, उनके जो पीएसयूज हैं, उनकी जो बाकी एजेंसियां हैं, वो बजट से बाहर बैंकों से कर्ज ले रही हैं। हमने इस पर चर्चा भी की थी, एक बार इकोनॉमिकम में भी इस पर विस्तार से चर्चा की थी कि बहुत सारी राज्य सरकारें अपने यहाँ तालुका दफ्तर, अस्पताल, डीएम के दफ्तर बैंकों के पास गिरवी रखकर पैसा दे रही हैं और ये ऑफ बजट बारोइंग है। इसलिए ऑफ बजट बारोइंग पर केंद्र सरकार ने खासी सख्ती की। इकतालीस हज़ार करोड़ रुपए की जो बारोइंग लिमिट घटाई गई है वो राज्य सरकारों के लिए जो उनकी बाकी एजेंसीज हैं जो बजट के दायरे से बाहर पैसा लेती उनके लिए संसाधनों की कमी पैदा करेगी और इसके लिए राज्य सरकारों को अपने बजट काटने होंगे, अपने सामान्य खर्चों को कम करना होगा, तभी ये आ, पैसा इन एजेंसियों को जो कि एजेंसियां अभी तक बजट से बाहर कर्ज लेकर लेकर अपना काम चलाती थी, तभी उनको पैसा मिल पाएगा।
सर, किन राज्यों पर सबसे ज़्यादा असर होगा इसका?
सबसे ज़्यादा असर हमें दिखाई दे रहा है जो जो रिपोर्ट दिख रही है उसमें इकतालीस हज़ार करोड़ का जो नेट बारोइंग सीलिंग है वो उस समय तेल, तेलंगाना सबसे ऊपर है, फिर उत्तर प्रदेश है, फिर आंध्र प्रदेश है और केरल है। इन्होंने इनके इनकी ऑफ बजट बारोइंग्स को पर सबसे ज़्यादा दबाव बना हुआ है और शायद ये कटौती इन्हें सीधा असर करेगी।
धान की रोपाई पिछड़ने तथा बांग्लादेश और पश्चिमी एशियाई देशों की मांग बढ़ने से चावल की कीमतों में तेजी देखी जा रही है। महीने भर में सामान्य चावल का भाव करीब सात से आठ फीसद तक बढ़ गया। हालांकि कुछ रिपोर्ट में कहा गया है कि प्रीमियम चावल की कीमत तीस फीसद तक बढ़ गई है। हाल के दिनों में बांग्लादेश से गैर बासमती चावल की खरीद बढ़ी है, जबकि पश्चिमी एशियाई देशों से बासमती चावल खरीद के ऑर्डर आए हैं। यही वजह है कि चावल की कीमतों में उछाल देखने को मिल रहा है। सर, क्या इसकी एक बड़ी वजह असंतुलित मानसून भी है, मानसून का पिछड़ना भी, जिसको हम लगातार डिस्कस कर रहे हैं?
मानसून का पिछड़ना एक बड़ी वजह है और ऐसा माना जा रहा है कि करीब धान उत्पादक राज्यों में मानसून में कमी 10 से 15 फीसदी के आसपास है। और अगर आप पूरा उत्पादन का, खरीफ के उत्पादन का आंकड़ा देखें तो हमें दिखाई देता है कि इस साल धान के उत्पादन में में करीब करीब 10 से 15 मिलियन टन यानी एक से डेढ़ करोड़ टन की कमी का अनुमान अब लगने लगा है। सरकार ने आधिकारिक रूप से नहीं कहा है, लेकिन बाजार इस बात का संकेत दे रहा है। इसीलिए बाजार में में शुभम दो तरीके के दबाव राइस में दिख रहे हैं और ये एक चौंकाने वाली बात है कि हम लगभग वैसी स्थिति में हैं जैसी स्थिति हमें रबी पे, रबी के मौसम में गेहूं की फसल आने से पहले दिखाई दे रही थी कि पिछले इसी साल में रबी सीजन से पहले गेहूं की कीमतें बढ़ने लगी थी जबकि नया गेहूं बाजार में आना था। ठीक उसी तरह से धान की रोपाई के साथ ही धान की कीमतों में बढ़ोतरी दिखाई दे रही है। एक तो भारत चावल का बड़ा निर्यातक है तो इसलिए निर्यात की मांग ज़्यादा है। खासतौर पर जो आंकड़े हमारे पास मिल रहे हैं, जो भारत का सबसे आम फहम किस्म के चावल हैं उनकी कीमतों में भी करीब करीब बीस फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। बासमती और जो हाई क्वालिटी के चावल हैं उनकी कीमतें तो और ज़्यादा बढ़ी हैं। और ये दो वजह से बाजार में एक्सपोर्ट की मांग और खरीफ के उत्पादन में कमी की संभावना के कारण हमें दिखाई दे रहा है। मानसून वैसे सामान्य से ऊपर है, लेकिन जैसा हम पिछले कार्यक्रम में भी बताते रहे कि जो भारत के प्रमुख धान उत्पादक राज्य हैं वहाँ धान की खेती बुरी तरह पिछड़ चुकी है और उसका असर हमें अब महंगाई के आंकड़े पर दिखाई दे रहा है। यहाँ दोनों प्रमुख फसलें, गेहूं भी महंगाई की तरफ है और चावल भी महंगाई।
चावल में
गेहूं की कीमतों में भी हमने बढ़ोतरी पर विस्तार से आपको रिपोर्ट दिखाई थी मनी सेंट्रल में, और अब चावल की कीमतों में भी में स्थायी बढ़ोतरी के संकेत मिलने लगे हैं। दाल की कीमतों में भी इस बार खरीफ की फसल से पहले बढ़ोतरी के इशारे मिल रहे हैं।
सर, तो जो स्थिति गेहूं की बनी थी, निर्यात रोकना पड़ा था, क्या चावल में भी बनती दिख रही है आपको?
अभी मुझे ऐसा नहीं लगता कि चावल के निर्यात पर सरकार तुरंत पाबंदी लगाने की कोशिश करेगी, क्योंकि चावल का का उत्पादन गेहूं से बहुत ज़्यादा है भारत में और भारत का सालाना प्रोडक्शन चावल का करीब 128 मिलियन टन के आसपास होता है। भारत का चावल का निर्यात पिछले साल करीब 21 मिलियन टन के आसपास था इसमें से। तो कुल चावल, और दूसरी चीज़ ये कि चावल का स्टॉक भी सरकार के भंडार में भी चावल का स्टॉक गेहूं से इस समय ज़्यादा है, तो चावल का जो बफर है वो गेहूं से बेहतर स्थिति में है। लेकिन हाँ, अगर कीमतों पर दबाव बढ़ता रहा तो सरकार साइकोलॉजिकल रूप से रूप से बाजार को ये संकेत देने के लिए कुछ सख्ती ज़रूर कर सकती है, क्योंकि अगर धान की कीमतों में एक बार चावल की कीमतों में बढ़ोतरी नहीं रुकी और निर्यात की मांग बढ़ती चली गई तो सरकार को कहीं ना कहीं इस पॉलिसी में इंटरवेंशन करना पड़ेगा। लेकिन अभी डिमांड सप्लाई की दृष्टि से देखें, चावल भंडार की दृष्टि से देखें, बाजार में उत्पादन की दृष्टि से देखें, तो गेहूं से थोड़ी स्थिति चावल की अभी फिलहाल बाजार में फर्क दिखाई दे रही है।
बेहतर। अब समय Money9 की स्पेशल रिपोर्ट का। प्रवीण शर्मा ने आपके लिए एक खास रिपोर्ट लिखी है जो ये बता रही है कि IT sector में जॉब की crisis बढ़ती जा रही है। क्यों? देखिए स्पेशल रिपोर्ट।
अमेरिका में मंदी की आहट पूरी दुनिया को बेचैन कर रही है। बुरे हालात का सामना कर रही भारत की टेक इंडस्ट्री के लिए ये और भी बड़ा खतरा है। IT industry और टेक स्टार्टअप्स ने मुश्किल से उबरने के जो उपाय ढूंढे हैं, उनमें सबसे ऊपर है लोगों को नौकरियों से निकालना। ऐसे में पूरा IT sector छटनियों के एक बुरे दौर में दाखिल होता दिख रहा है।
IT industry में ले ऑफ को ट्रैक करने वाली ले ऑफ डॉट F I I के मुताबिक इस साल जून तक दुनिया भर में टेक कंपनियों ने पैंतीस हजार से ज्यादा लोगों को निकाला है। अच्छे भविष्य और मोटी तनख्वाह की उम्मीदें सजोए टेक सेक्टर में आने वालों के सपने भी टूटते नजर आ रहे हैं। और ऐसा भी नहीं है कि हालात के हाल फिलहाल में सुधरने की आस हो। ले ऑफ के आंकड़े बताते हैं कि अकेले मई में ही टेक सेक्टर में पंद्रह हजार से ज्यादा लोगों को निकाला गया है। छटनी करने वाली कंपनियों की फहरिस्त लंबी है। जून में ही क्रिप्टो प्लेटफॉर्म कॉइनबेस ने अपने स्टाफ में से अट्ठारह फीसद को पिंक स्लिप थमा दी। नंबर के लिहाज से देखें तो ग्यारह सौ लोगों की नौकरी चली गई। कंपनी के सीईओ ब्रायन आर्मस्ट्रांग ने कहा है कि दस ग्यारह साल बाद उन्हें एक दफा फिर मंदी के दौर की वापसी दिख रही है। मंदी के इस डर से टेक कंपनियों में ताबड़तोड़ छटनियों की प्रोग्रामिंग शुरू हो गई है। गौर करने वाली बात यह है कि छटनी के ये आंकड़े सिर्फ जून के ही हैं। IT सेक्टर में कंपनियां सिर्फ मौजूदा एम्प्लॉयज को ही बाहर का रास्ता नहीं दिखा रही। कंपनियों ने नए हायरिंग को या तो रोक दिया है या फिर वे इसे आगे के लिए टाल रही हैं। ये तादाद भी हजारों में है। ऐसा नहीं है कि छोटी टेक फर्में या स्टार्टअप ही इसकी जद में है। दिग्गज कंपनियां भी इस आंधी को झेल नहीं पा रही हैं। मेटा और ट्विटर ने अपने यहाँ हायरिंग को या तो सुस्त कर दिया है या इसे रोक दिया है। नेटफ्लिक्स, पेलोटन या रॉबिनहुड को छटनी करनी पड़ रही है। दुनिया भर में ऊंची महंगाई, रूस यूक्रेन की जंग समेत तमाम फैक्टर के चलते बुरे हालात का असर टेक स्टॉक्स पर भी दिखाई दे रहा है। टेक हैवी नैस्डैक इंडेक्स इस साल जनवरी से तीस फीसद से ज्यादा नीचे आ चुका है। मंदी का डर इस वजह से भी IT industry पर हावी है क्योंकि दो हज़ार आठ के बाद पहली दफा नैस्डैक में इतनी बड़ी गिरावट है। दो हज़ार आठ में ये अड़तालीस फीसद नीचे आ गया था। अब भले ही कुछ सर्वे भारत के मंदी की जद में आने के खतरे को जीरो बता रहे हों, लेकिन इतना समझ लीजिए कि अगर अमेरिका recession के दौर में जाता है तो भारत के लिए हालात कतई अच्छे नहीं होंगे। दो हज़ार आठ की सब प्राइम crisis का इतिहास ज्यादा पुराना नहीं है। भारत के टेक स्टॉक्स को ही आप उठा लीजिए। पिछले आठ नौ महीनों में कोई स्टॉक पचास फीसद नीचे आया है तो कोई साठ फीसद। टीसीएस, इन्फोसिस जैसे दिग्गज औंधे मुंह पड़े हुए हैं। जोमैटो, पेटीएम जैसों का तो जिक्र करना भी जख्मों को कुरेदने जैसा है। यही आफत भारत के टेक सेक्टर को छटनियों के लिए मजबूर कर रही है। क्रंचबेस की रिपोर्ट बताती है कि इस साल भारतीय स्टार्टअप्स ने अब तक बारह हजार से ज्यादा लोगों को नौकरी से निकाल दिया है।
हालात इस कदर बुरे हैं कि माना जा रहा है कि साल के अंत तक करीब साठ हजार एम्प्लॉयज छटनी की मार का शिकार हो सकते हैं। टेक स्टार्टअप्स में छटनियों की इस मारकाट से हर वो एम्प्लॉय डरा हुआ है जिसने बड़ी-बड़ी उम्मीदें लगाकर ये कंपनियां ज्वाइन की थी। दिक्कत इस वजह से भी ज्यादा भयावह नजर आ रही है क्योंकि भारत का IT sector बड़े तौर पर अमेरिका और यूरोप पर टिका हुआ है। ऐसे में अमेरिका की मंदी IT sector को एक बुरे दौर में ढकेल सकती है। पहले से बेरोजगारी से जूझ रहे देश के लिए यह खतरा वाकई बड़ा है। अगर ये crisis गहराती है तो इंजीनियरिंग कॉलेज से निकलकर बढ़िया पैकेज पर टेक कंपनियों को ज्वाइन करने वाले बच्चों के सपने भी अधर में लटक जाएंगे। Money9 के लिए प्रवीण शर्मा।
सर, अमेरिका में ये जो स्लो डाउन की बात हो रही है, ये IT sector को भारत के कितना हिट कर सकती है अगर नौकरियों की दृष्टि से देखें तो?
हाँ, और ये आ, अमेरिका की मंदी से उठने वाला शुभम पहला संकेत है जो भारत के निर्यात पर असर करना दिखाई दे रहा है। भारत के लिए अमेरिका की अर्थव्यवस्था में मंदी में जाने का मतलब है कि प्रमुख तौर पर जो तकनीक का निर्यात है उस पर असर पड़ना। हमने भी हाल में ही देखा कि हमारे पास जो ताज़े हाई फ्रिक्वेंसी आंकड़े आए थे उसमें भारत और चीन लगभग बराबर के ट्रेड पार्टनर हो गए थे, यानी भारत और चीन और अमेरिका भारत के लिए के लिए बराबर के ट्रेड पार्टनर हो गए थे। भारत का निर्यात करीब करीब इकहत्तर बिलियन डॉलर के आसपास है गुड्स और सर्विसेज का अमेरिका को, और अमेरिका की अर्थव्यवस्था में अगर इनकी मांग गिरती है, टूटती है, तो फिर इसका असर हमें सबसे पहले IT कंपनियों पर दिखाई देगा। और शायद सूचना तकनीक कंपनियां ये महसूस कर रही हैं, सेंस कर रही हैं, और इसलिए हमने भारत में सूचना तकनीक कंपनियों में रोजगारों में या, में या तो भर्तियां रुकते हुए देख रहे हैं या उनमें कटौती दिखाई दे रही है। अमेरिका की मंदी का असर कुछ और भी चीज़ों के निर्यातों पर पड़ेगा, कुछ और भी निर्यात हैं, जेम्स एंड ज्वेलरी है, कुछ और चीज़ों के निर्यात हैं, उन पर भी असर पड़ेगा। अब जैसे जैसे अमेरिका में मंदी की संभावनाएं गहरी होती जाएंगी, भारत के निर्यात क्षेत्र के भीतर से हमें इस तरीके के आंकड़े या संभावनाएं मिलना शुरू होंगी कि आखिर भारत के निर्यात क्षेत्र को इस अमेरिका की मंदी के लिए कितने समय तक, छः महीने से साल भर तक अपनी तैयारी करनी होगी। ये सबसे सेंसिटिव सेक्टर IT है और इसलिए आप देखिए रुपए में गिरावट के बाद भी IT sectors के की परफॉर्मेंस में या स्टॉक मार्केट में उनके शेयर्स की परफॉर्मेंस उतनी अच्छी हमें दिखाई नहीं दे रही है।
नहीं दी। जुलाई के दौरान प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी की तरफ से निर्यात और आयात कारोबार से जुड़ी कई कंपनियों को नोटिस भेजे गए हैं। नोटिस के जरिए कंपनियों से विदेशी खातों की जानकारी मांगी गई है। इसके अलावा कंपनी के निदेशकों के बारे में भी जानकारी देने के लिए कहा गया है। निर्यातकों और आयातकों की को ईडी की तरफ से नोटिस ऐसे समय पर भेजे गए हैं जब सरकार पर डॉलर की बचत का दबाव है और डॉलर की बचत तभी हो पाएगी जब आयात पर अंकुश लगे और निर्यात को बढ़ाया जाए। सर, ये नोटिस जो भेजे गए इनका क्या मतलब है, क्या है इन नोटिस में?
ईडी का नाम बुरा और ईडी जो अब चारों तरफ से सबसे सक्रिय एजेंसी के तौर पर हमारे सामने है, वो निर्यातक और आयातकों को भी नोटिस भेज रही है और इसकी दो बड़ी वजह हैं। एक बड़ी वजह है जिस पर हम हम चर्चा करते रहें कि भारत के विदेशी मुद्रा भंडार पर गहरा दबाव है, विदेशी मुद्रा की आवक कम है और निकासी ज़्यादा है। अब इसे बढ़ाने के लिए रिजर्व बैंक अपनी तरफ से सारे उपाय कर चुका, पर वो लंबी अवधि के उपाय हैं कि अनिवासी भारतीय, विदेशी विदेश में रहने वाले भारतीय भारतीय बैंकों में पैसा ये अपनी जमा बढ़ाएँ, विदेशी निवेशक आ रहे हैं, जा रहे हैं। तो अब सबसे बड़ी और सीधी प्रक्रिया शुरू की जा रही, पर यह काम रिजर्व बैंक के बजाय ईडी कर रहा है, इसलिए इसमें बहुत सारे सारे दबाव और दूसरे किस्म के दिखाई दे रहे हैं। निर्यातकों से ये कहा गया है कि वो अपने डॉलर प्रोसीड्स को जल्दी से जल्दी भारत लेकर आएं। आमतौर पर निर्यात जब निर्यातक जब कोई सामान सेवा एक्सपोर्ट करते हैं तो उसमें जो डॉलर में पैसा है उसको बाहर के अकाउंट्स में रखते हैं और ज़रूरत के मुताबिक उसका इस्तेमाल करते हैं। ऑलमोस्ट नौ महीने का समय उनके पास होता है। ईडी ने ये जानने की कोशिश की है शायद इसके ज़रिए कि किस निर्यातक के कितने डॉलर्स के पेमेंट्स बाहर रखे हुए हैं, बाहर के अकाउंट्स में वापस आएँ। उसी तरह से इंपोर्टर्स को भी नौ महीने, छः से नौ महीने एडवांस में पेमेंट करना पड़ता है डॉलर भारत से ले जाकर, तब उनका कंसाइनमेंट या उनकी उन, उनकी डिमांड या उनका ऑर्डर पूरा होता है, जो सामान्य प्रक्रिया है। इन दोनों चीज़ों में प्रवर्तन निदेशालय का प्रवेश चौंकाने वाला है। ये काम सरकार निर्यातकों को सीधे आदेश देकर भी कर सकती थी, डीजीएफटी भी कर सकता था, आरबीआई भी कर सकता था। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं प्रवर्तन निदेशालय ये महसूस कर रहा है कि कुछ साफ सुथरा नहीं है।
नहीं
और ईडी जब इस पूरे मामले में जाता है तो शुभम मनी लॉन्ड्रिंग के एंगल अपने आप आने लगते हैं, पीएमएलए के का का शक इसमें अपने आप होने लगता है।
आने लगा,
हालांकि अभी परोक्ष रूप से ये आ, से भले इसमें पीएमएलए के शक हों, लेकिन प्रत्यक्ष रूप से तो ऐसा ही लग रहा है कि सरकार निर्यातक और आयातकों पर इस बात के लिए दबाव बना रही है कि जिन्होंने बाहर निर्यातकों ने जो बाहर डॉलर रोक रखे हैं उन्हें वो देश में लाएं ताकि विदेशी मुद्रा भंडार में गिरावट जो और बढ़ती दिखाई दे रही है वो कम हो सके और आयातक ज़रूरत पर ही डॉलर भारत से निकाल कर आगे बाहर बाहर भेजें, जब तक ज़रूरत ना हो तब तक डॉलर्स बाहर ना भेजें, इसकी कोशिश दिखती।
बाहर ले जाए।
पर एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम है, इस पर हमारी नज़र रहेगी और मनी सेंट्रल में हम आपको देख के करीब से इसको देखकर जानकारी लेकर बताएंगे कि आखिर इसमें ईडी के नोटिस के बाद निर्यातक और आयातक ने क्या किया।
अब चर्चा चीन की। दुनिया की फैक्ट्री कहे जाने वाले चीन में आर्थिक हालात खराब होते जा रहे हैं, जिस वजह से वैश्विक अर्थव्यवस्था में आर्थिक सुस्ती गहराने की आशंका अब और बढ़ गई है। मैन्युफैक्चरिंग को चीन की अर्थव्यवस्था की रीढ़ माना जाता है, लेकिन जुलाई के दौरान चीन की मैन्युफैक्चरिंग में ही गिरावट दर्ज की गई है। जुलाई में चीन की मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई घटकर उनचास रह गई है। पचास से नीचे पीएमआई जब भी आता है इसको अच्छा नहीं माना जाता है। चीन के बैंकों के कर्ज लगातार डूब रहे हैं और बैंकों में लिक्विडिटी को बढ़ाने के लिए इस साल जनवरी से जून के दौरान उनतीस फीसद ज़्यादा बॉन्ड जारी किए गए हैं। आर्थिक सुस्ती की वजह से चीन का रियल एस्टेट सेक्टर भी बुरी तरह प्रभावित हुआ है। सर, चीन की अर्थव्यवस्था के ताजे आंकड़े क्या बता रहे हैं? पीएमआई का एक हमने जिक्र किया, इसके अलावा और जो ताजे आंकड़े हैं वो क्या संकेत दे रहे हैं?
शुभम, चीन से आ, मतलब दुनिया को परेशान करने वाली सबसे बड़ी खबर आती दिखाई दे रही जो दिख रहा है, और इसका असर आज हमने बाजार में देखा। यह माना जा रहा था कि चीन की अर्थव्यवस्था इस साल कम से कम 5.5% यानी 5.5% की आर्थिक विकास दर हासिल कर लेगी, जो कोविड के असर और बाकी चीज़ों के बाद भी एक ऐसा स्तर था जहां से दुनिया की अर्थव्यवस्था को मंदी में जाने से रोका जा सकता था। चीन की थर्सडे को पॉलिट ब्यूरो की मीटिंग थी, कम्युनिस्ट पार्टी की जो top decision making and policy making body है, उसमें चीन के राष्ट्रपति की तरफ से इस 5.5 फीसदी के लक्ष्य का जिक्र नहीं किया गया। उन्होंने ये कहा कि China ज़ीरो कोविड पॉलिसी का पालन कर रहा है, लॉकडाउन का को फॉलो कर रहा है, और उन्होंने एक शब्द का, उन्होंने जिस वाक्य का इस्तेमाल किया वो ये था कि China will strive to achieve best results possible. यानी कहीं ना कहीं चीन की सरकार और चीन का पॉलिट ब्यूरो ये मान रहा है कि 5.5 फीसदी की आर्थिक विकास दर इस साल संभव नहीं है।
संभव नहीं है,
और जैसे ही ये चीज़ आई वैसे ही आपको हमने पूरी दुनिया के बाजारों में, कमोडिटी बाजारों में खासतौर पर उथल पुथल देखी, क्योंकि सबसे बड़ी उम्मीद मंदी से उबरने की इस बात पर निर्भर थी कि चीन अगर साढ़े पाँच छः फीसदी के आसपास की आर्थिक विकास दर दर्ज करता है तो चूंकि चीन दुनिया में डिमांड की सबसे का सबसे बड़ा मैग्नेट भी है और सप्लाई का सबसे बड़ा मैग्नेट भी है, तो अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्थाएं पूरी दुनिया मंदी में तो खिसकेगी पर बहुत गहरी मंदी आने की गुंजाइश नहीं होगी।
नहीं।
और इसलिए आज हमने कमोडिटी बाजार में में गिरावट देखी। कच्चे तेल की कीमतें जो पिछले साल पिछले हफ्ते तक एक सौ आठ, एक सौ नौ डॉलर के आसपास थी, उनमें तेज गिरावट देखी। तो अब एक चीज़ तो स्पष्ट हो जाती है यहाँ से शुभम की चीन की आपकी सरकारें मान रही है कि उसकी अर्थव्यवस्था में तेज में इस साल वो आर्थिक विकास दर दिखाई नहीं देगी, और बाजार इसके लिए या अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्थाओं को इस नई सच्चाई के लिए तैयार रहना पड़ेगा। आईएमएफ का जो रिव्यू आया था पिछले हफ्ते, उसमें आईएमएफ ने अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में, में गिरावट या मंदी के अनुमानों को चीन में साढ़े पाँच फीसदी का लक्ष्य न हासिल करने की संभावना पर ही केंद्रित किया था। तो इसलिए अब अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में, में मंदी की संभावना और ज़्यादा गहराएगी चीन के इन आंकड़ों के बाद।
सर, क्या सारा संकट रियल एस्टेट से निकल रहा है, क्योंकि शुरुआत वहीं से होती दिख रही है?
हाँ, इस समय चीन का सबसे बड़ा संकट रियल एस्टेट से आ रहा है। उसकी वजह हालांकि वो मैन्युफैक्चरिंग इकोनॉमी, पर चीन में आ, में जो बड़ी crisis बिल्ट हो रही है वो रियल एस्टेट से आ रही है। हम एक आंकड़े पे आप ध्यान देना चाहते हैं, जो एक दिलचस्प आंकड़ा हमारे पास है कि चीन के जीडीपी में वहाँ के रियल एस्टेट सेक्टर का हिस्सा करीब 30 परसेंट है, उनतीस परसेंट के आसपास है, यानी करीब करीब चार ट्रिलियन डॉलर का रियल एस्टेट सेक्टर है।
कोविड के लॉकडाउन के बाद रियल एस्टेट सेक्टर में दो बड़े, बड़ी समस्याएं पैदा हुई हैं। पहली बड़ी समस्या पैदा हुई हुई कि वहां के रियल एस्टेट डेवलपर्स ने अपने का, मकानों का निर्माण बंद कर दिया। जब मकानों का निर्माण बंद कर दिया तो वहां लोगों ने सड़क पर उतरकर प्रदर्शन करना शुरू कर दिया और उन्होंने कहा कि नो कंस्ट्रक्शन नो मॉर्टगेज, यानी उन्होंने अपने मॉर्टगेज पेमेंट्स रोक दिए। का अब जो रियल एस्टेट कंपनियां हैं उन्होंने अपना निर्माण इसलिए बंद कर दिया क्योंकि लगभग 80 सिटी, सिटीज़ हैं ऐसे जहां पर 200 प्रोजेक्ट फंस गए हैं जिन पर काम बंद हो चुका है। उन्होंने इसलिए काम बंद कर दिया क्योंकि उन्हें पीछे से कर्ज नहीं मिल रहा था। एवरग्रांडे के साथ ये समस्या शुरू हुई थी जो हमने जो बड़ी चर्चित समस्या थी। इसी आ, और नो मॉर्टगेज का दबाव इस इसी जून में एवरग्रांडे पे शुरू हुआ, धीमे धीमे ये फैलते हुए वापस पहुंच गया। हमने जून और जुलाई के महीनों में अमेरिका, चीन में घरों की डिमांड में एक छोटी सी बढ़ोतरी देखी थी जून के महीने में, लेकिन जुलाई में फिर ये टूटकर वापस नीचे आ गई है।
नीचे
इस रियल एस्टेट सेक्टर में हालांकि सरकार ने एक बड़ा, चीन की सरकार ने एक बड़ा बेल आउट पैकेज दिया है, ये कोशिश की है कि चीन के रियल एस्टेट सेक्टर को बचाया जा सके, लेकिन जितना कंट्रक्शन हमको रियल एस्टेट में दिखाई दे रहा है उस वजह से चीन के जीडीपी पर पर गहरा असर पड़ने की संभावना। और इस चीन की ये रियल एस्टेट की crisis अगर चीन में अर्थव्यवस्था की आर्थिक विकास दर और तेज और नीचे नीचे जाती है तो फिर चीन के रियल एस्टेट सेक्टर की crisis और ज़्यादा गहरी हो सकती है, क्योंकि चीन के आ, के लगभग 70% वेल्थ चीन के लोगों की रियल एस्टेट में में इन्वेस्टेड है। चीन की की 70% सेविंग से वेल्थ रियल एस्टेट स्टेट में है और वहाँ के बैंक के लोन बुक्स में रियल एस्टेट का हिस्सा 40% से ज़्यादा है। तो ये पूरा पिक्चर है जिस पिक्चर के कारण चीन की अर्थव्यवस्था में एक बड़ी दरार बनती दिखाई दे रही है।
ये बड़ा नंबर है कि अगर रियल एस्टेट दिक्कत में है तो चीन के लोगों की 70 परसेंट सेविंग, बैंकों का 40 परसेंट लोन और जीडीपी का 30 परसेंट हिस्सा दांव पर लगा है। सर, इस आर्थिक माहौल में जब एक तरफ सुस्ती है, एक तरफ संकट गहराता जा रहा है, राजनीतिक माहौल कैसा बनता दिख रहा है आपको, क्या संभावनाएं वहां दिख रही हैं शी जिनपिंग के लिए?
शी जिनपिंग अपने तीसरे टर्म की तैयारी में है, जो कि चीन के ताज़ा इतिहास में पहली बार ऐसा होगा। हालांकि शी जिनपिंग को तीसरा टर्म मिलने की मिलने में खतरा नहीं है, लेकिन जो पूरा का पूरा आर्थिक माहौल या परिदृश्य शी जिनपिंग ने कोविड से पहले तैयार किया था उसमें बड़े बदलाव दिखाई दे रहे हैं। जैसे कोविड से पहले शी जिनपिंग अपने अगले टर्म के लिए चीन को एक prosperous country, middle income country, GDP को नापने के तौर पर सामने लेकर आ रहे थे। जीडीपी को नापने के तरीके बदलकर उन्हें लोगों की ज़िंदगी बेहतर करने, उनकी ऊर्जा की खपत बढ़ाने, उनकी आय बढ़ाने की तरफ ले जा रहे थे। लेकिन कोविड और कोविड के बाद इस मंदी ने उनके इस पूरे आर्थिक आकलन को पूरी तरह बिगाड़ दिया है और इसलिए अब वो अर्थव्यवस्था में स्टेटस को मेंटेन करके ग्रोथ मेंटेन करने की करने की तरफ दब जा रहे हैं। दूसरी चीज़ ये कि चीन की अर्थव्यवस्था में अगर आर्थिक चुनौतियाँ बढ़ती हैं तो फिर चीन के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ऊपर गतिविधियों को तेज करना और अंतर्राष्ट्रीय दबावों को झेल पाना थोड़ा ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। सबसे महत्वपूर्ण और बात यह कि अगर चीन की डिमांड में एक सीमा से अधिक गिरावट आती है तो फिर शी जिनपिंग के लिए, और चीन में अगर जॉब्स में तेज़ी से गिरावट आती तो शी जिनपिंग के लिए फिर चीन में राजनीतिक मुश्किल बढ़ सकती है। हालांकि कम्युनिस्ट पार्टी के पार्टी में उन्हें दोबारा जीत हासिल होने की पूरे संकेत हमें विशेषज्ञों विशेषज्ञों विश्लेषकों से मिल रहे हैं।
सितंबर में Crude Oil उत्पादन को लेकर ओपेक प्लस देशों की बैठक से पहले विदेशी बाजार में कच्चे तेल की कीमतों पर दबाव देखा जा रहा है। ब्रेंट क्रूड का भाव करीब 102 डॉलर के करीब कारोबार कर रहा है। डब्ल्यूटीआई पर भी क्रूड अट्ठानवे डॉलर से नीचे ट्रेड हो रहा है। बुधवार को ओपेक प्लस देशों की बैठक होने जा रही है। बैठक में तय होगा कि सितंबर के दौरान कच्चे तेल का कितना उत्पादन बढ़ाया जाए। पिछले महीने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने सऊदी अरब का दौरा किया था और उस दौरे के बाद पहली बार ओपेक देश बैठकर तय करेंगे कि कच्चे तेल का उत्पादन कितना बढ़ाया जाए। सर, इस बैठक की रोशनी में कच्चे तेल का आउटलुक?
मामूली उत्पादन में, में बढ़ोतरी की संभावना दिखाई दे रही है। ओपेक देश शायद शायद एक थोड़ी सी बढ़ोतरी सितंबर से कर सकें, लेकिन इसमें एक बड़ा कैच ये है कि सऊदी अरब इस बढ़ोतरी से पहले ही कच्चे तेल की कीमतों में बढ़ोतरी का संकेत दे चुका है, जो सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है। और पिछली बार भी हमने देखा था कि ओपेक के देशों ने उत्पादन में बढ़ोतरी बनाए रखने के लिए कहा था और सऊदी अरब ने कीमतों कीमतें बढ़ा दी थी। तो हमें देखना होगा कि सबसे ओपेक का जो सबसे महत्वपूर्ण प्लेयर है, जो सबसे बड़ा हिस्सेदार है ओपेक उत्पादन में सऊदी अरब, वो कच्चे तेल की कीमतों में कितनी बढ़ोतरी करता है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इसकी में इसका असर हमें कीमतों पर दिखाई देगा। फिलहाल कीमतों पर दो दबाव बने हुए हैं। एक दबाव चीन पर हमने इसमें चर्चा की कि चीन में अगर आर्थिक उत्पादन में गिरावट है, मंदी की संभावना अमेरिका और चीन में गहराती है, तो उसका असर कच्चे तेल की कीमतों पर दिखाई देगा, पहला दबाव। दूसरा है कि अमेरिका में चूंकि पिछले दो साल के दौरान कोविड लॉकडाउन के दौरान तेल में निवेश नहीं हुआ था, तेल क्षेत्र में वहाँ नया निवेश होने लगा है। जो ताज़े आंकड़े आ रहे हैं उसमें अमेरिका में करीब करीब जो रिग काउंट है वहाँ की कम आ, की तेल कंपनियों का वो लगातार बढ़ रहा है, यानी वो नए रिग्स लगा रही हैं और नया उत्पादन कर रही हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल के उत्पादन बढ़ने की संभावना दिखाई दे रही है। ये दो दबाव तेल की कीमतों को कम रखने की तरफ जाते हैं। और तीसरा महत्वपूर्ण ये कि क्या ओपेक के देश इस मंदी के बीच में कच्चे तेल की कीमतों को सौ डॉलर से नीचे जाने देंगे, क्योंकि उनके बहुत सारे आकलन इस बात पर निर्भर हैं कि कच्चे तेल की कीमतें ऊपर बनी रहें। इस जद्दोजहद के बीच ओपेक की बैठक होगी जिस पर पूरी दुनिया की निगाहें हैं, क्योंकि वहाँ से जो नतीजा निकलेगा वो भारत से लेकर चीन तक और पूरी दुनिया में में लोगों की ज़िंदगी जीने की लागत और महंगाई को सीधे प्रभावित करेगा।
कच्चे तेल के भाव लगातार 100 डॉलर के ऊपर बने होने के बाद भी देश में लंबे समय से पेट्रोल डीजल की कीमतें नहीं बढ़ाई गई हैं। इसका असर अब कंपनियों की बैलेंस शीट पर दिखने लगा है। जून तिमाही के दौरान इंडियन ऑयल को उन्नीस सौ बानवे करोड़ रुपए का नुकसान उठाना पड़ा है, क्योंकि पेट्रोल डीजल पर रिकवरी नहीं हो पा रही है। सर, तेल कंपनियों को क्या सरकार आगे भी नुकसान में रहने देगी?
दुविधा में है सरकार, ऐसा दिखाई दे रहा है। अगर आप ध्यान से देखें ना शुभम, जो आक, जो आकलन हमें दिखाई दे रहा है कि india की जो क्रूड बास्केट का औसत दर है, जो कीमत है, वो 109 डॉलर के आसपास पहुंच चुकी है ब्रेंट के आधार पर। पर अभी भी पेट्रोल पंप पर जो एवरेज रेट डिसाइड हो रहे हैं वो पचासी से छियासी डॉलर पर बैरल की कॉस्ट पर दिख रहे हैं। और इसलिए इंडियन ऑयल, जो कि india की मोनोपोली ऑयल डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है, उसको 2000 लगभग 2000 करोड़ रुपए का लॉस हुआ, क्योंकि उसको पेट्रोल पर 10 रुपये पर लीटर और डीजल पर 14 रुपये पर लीटर का नुकसान हो रहा है। अब यहाँ सरकार आ, की दुविधा यह है कि वो अगर तेल कंपनियों को नुकसान होने देती है तो उनके लाभांश में, उनके आने वाले निवेशों में और केंद्र सरकार को मिलने वाले आ, मिलने वाले हिस्से में में कमी होगी। लेकिन अगर उन्हें कीमतें बढ़ाने की छूट देती है तो लंबे समय से जो अंतर्राष्ट्रीय भारत में पेट्रोल डीजल की कीमतें स्थिर हैं उनका असर या उन्हें बनाए रखना मुश्किल होगा। हालांकि सरकार का संकेत है, जैसे आज हम जब डिस्कस कर रहे हैं तो एटीएफ की कीमतें 10 महीने बाद पहली बार घटी हैं, कमर्शियल सिलेंडर की कीमतों में, कमर्शियल एलपीजी सिलेंडर की कीमत में कमी की गई है। लेकिन फिर भी पेट्रोल डीजल जो सबसे बड़ा हिस्सा है तेल कंपनियों के, उन्हें लेकर ये गुत्थी बराबर उलझी हुई है कि क्या तेल कंपनियां घाटा उठाती रहेंगी, और तेल कंपनियां अगर घाटा उठाएंगी तो फिर सरकार को लाभांश में भी कमी होगी। उम्मीदें की जा रही कि शायद मंदी के दबाव के कारण बाजार में कच्चे तेल की कीमतें नीचे आ जाएं और जो नुकसान है उसे रिकवरी के लिए कंपनियों को मौका मिल जाए। लेकिन बैलेंस शीट्स ब्लीड कर रही हैं तेल कंपनियों की, वो टूट रही हैं, ये हमें तिमाही नतीजों से, आईओसी के तिमाही नतीजों से दिखाई दिया है।
तो ये थी हमारी आज की मनी सेंट्रल की पेशकश। सर, चलते चलते एक शो खर्च बहादुर, उसके बारे में बताइए कि Money9 का ये शो क्यों खास है, क्यों देखना चाहिए और इसमें जो प्रोग्राम तैयार होता है इसके पीछे की सोच क्या है।
हाँ शुभम, ये हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण शो है। पर्सनल फाइनेंस में हमारे जीवन में शुभम केवल निवेश, बीमा, बचत ही नहीं, खर्च सबसे महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि कमाई के बाद जो पहला घर हमें पार करना होता है वो खर्च का होता है, बचत का घर उसके बाद आता है और निवेश का घर उसके और बाद आता है होता है।
और बात आता है।
तो सबसे महत्वपूर्ण होता है कि पर्सनल फाइनेंस में आप अपने खर्च को, अपने बजट को कैसे मैनेज करें। हम अक्सर अपनी बैठकों में शुभम मीटिंग में चर्चा करते हैं कि आदमी की खरीद का फैसला इस बात से तय होता है कि उसका बजट कितना है। जब आप दुकान पर कार खरीदने जाते हैं, फ़ोन खरीदने जाते हैं, कोई सामान खरीदने जाते हैं, तो पहला सवाल ये पूछा जाता है कि आपका बजट कितना है।
बजट कितना है।
तो यानी खर्च आपकी कमाई के तत्काल बाद खड़ा होता है। ये स्पेशल शो जो आपको केवल मनी सेंट्रल के ऐप पर मिलता है, सप्ताह में एक बार आपको वो चीज़ें बताता है जो सीधे आपके खर्च को प्रभावित करती, और इसके साथ आपको यह भी बताता है कि आप अपने खर्च को संतुलित कैसे करें, कहां से खर्च को कम करने के विकल्प लेकर आएं, कैसे समझदारी के साथ खर्च करें, कैसे इंटेलिजेंट स्पेंडिंग करें जिससे आपके के पैसे की पूरी कीमत आपको मिल सके, वैल्यू फॉर मनी मिल सके। और ये शो केवल आपको ये नॉलेज ही नहीं देता, बल्कि उन सारी खबरों को आपके आसपास से ढूंढकर विश्लेषण के साथ आपके सामने लाता है जो आपके खर्च को सीधे प्रभावित करती हैं।
बिल्कुल, और इस शो में हमारी कोशिश ये है कि वो बातें ना बताई जाएं केवल जो बहुत आपको सुनने में, दिखने में, पढ़ने में मिलती हैं, बहुत फैंसी, बल्कि बहुत छोटी-छोटी चीज़ें। जैसे आप अपने घर में बिजली का बिल कैसे कम कर सकते हैं, आप कार खरीदने जा रहे हैं, सीएनजी खरीदें, पेट्रोल खरीदें, कौन सी ज़्यादा बेटर है, आपको कहीं घूमने जाना है, फ्लाइट की टिकट कैसे सस्ती मिले, होटल का चुनाव कैसे करें, मतलब हर वो चीज़ जहां आप खर्च करते हैं। आपका एसी कितने दिन बाद सर्विस मांगता है, कब उसे बदल देना चाहिए। फेस्टिवल शॉपिंग आ रही है, बहुत सारे ऑनलाइन अभी 15 अगस्त को आप देखेंगे तमाम ई कॉमर्स कंपनियां इस डिस्काउंट्स लेके आएंगी, उन डिस्काउंट में अपनी डील कैसे चुनें, आपको बेस्ट डील कैसे मिले, कौन से खर्चे आप काबू करें, कौन से खर्चे आप समझदारी से करें जिससे आपका बजट ना बिगड़े, ये सब कुछ हमारे इस खर्च बहादुर में आपको बताया जाएगा। Money9 का ऐप तत्काल डाउनलोड कीजिए, 10 से ज़्यादा शो आपका इंतजार कर रहे हैं। देखिए कैसे ये आपकी कमाई को, आपकी खपत को भी प्रभावित करती है जो आपके खर्च होते हैं। आज के मनी सेंट्रल में फिलहाल इतना ही। सर बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए, आप लोगों का भी शुक्रिया मनी सेंट्रल देखने के लिए। कल फिर मुलाकात होगी शाम को 7 बजे, नए शो के बारे में भी बताएंगे। ऐप डाउनलोड तत्काल कर लीजिए। नमस्कार।
का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।